Hi friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं आलू की सब्ज़ी जो हम पूरी के साथ खाते हैं। हींग आलू भी कहते हैं इसे। शोरबे वाली आज हम बनाएँगे और बहुत ही टेस्टी बनती है। आज हम बनाएँगे बिना लहसुन और प्याज के। जी हाँ, बिना लहसुन प्याज के भी इतनी टेस्टी बनेगी, खूब तीखी मसालेदार चटपटी सब्ज़ी बनेगी जो पूरी के साथ आप खाएँगे तो आपको मज़ा ही आ जाएगा। मेरे यहाँ गेस्ट आते हैं तो मेरे हाथ की आलू पूरी की फरमाइश करते हैं कि आप अपने हाथ की बना के खिलाइए। और हर संडे मेरे बच्चे तो बस उनको ये वाली सब्ज़ी चाहिए ही चाहिए, आलू पूरी की। तो आज मैं ये रेसिपी आपसे शेयर करने वाली हूँ, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। मुझे पूरी उम्मीद है आपको भी ये बहुत पसंद आएगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएँ। और अगर रेसिपी पसंद आए तो एक लाइक तो बनता है ना, प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो चलिए देखते हैं। मैंने लिया है तीन मीडियम साइज़ टमाटर, दो हरी मिर्च, थोड़ा सा धनिया और एक इंच अदरक का टुकड़ा। टमाटर को मैंने पीस लिया है मिक्सी में, मिर्च काट ली है, हरा धनिया भी धो के काट लिया और अदरक को ग्रेट कर लिया है। अब हम बनाएँगे एक सूखा मसाला तड़के का। उसके लिए मैंने मेथी ली आधा चम्मच, अजवाइन आधा चम्मच और सौंफ ली है मैंने एक चम्मच, जो मोटी वाली सौंफ होती है वो ली है। साथ ही साबुत धनिया लिया है मैंने एक चम्मच। इसको हम हल्का सा क्रश कर लेंगे, कूट लेंगे, बिल्कुल भी पाउडर नहीं करना है हमें, हल्का सा दरदरा ही पीसना है। देखिए ऐसे, इस तरीके से हम इसे कूट लेंगे। तो चलिए अब हम तड़का तैयार करते हैं। कढ़ाई मैंने चढ़ा ली है, गर्म हो गई है। अब मैं उसमें डाल रही हूँ मस्टर्ड ऑयल। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल या घी में भी इसको बना सकते हैं, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है घी में। चार से पाँच चम्मच मैंने ले लिया और जब ये तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब मैंने इसमें डाला है वन टीस्पून ज़ीरा। ज़ीरा हल्के से फ्राई हो जाए, अब हम इसमें डालेंगे हींग आधा चम्मच और साथ ही मैं इसमें डालूंगी हरी मिर्च जो हमने काट के रखी थी वो इसमें डाल देंगे और हल्का सा फ्राई कर लेंगे। जब मिर्च अच्छे से थोड़ी सी फ्राई हो जाएगी तब हम इसमें डाल देंगे सूखा मसाला जो हमने कूट के रखा था वो। थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे उसको, बहुत ज़्यादा नहीं करना है हमें फ्राई, जलाना नहीं है इसको। और आप फ्लेम को लो रखें और साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी अदरक ग्रेट की हुई, उसको हल्का सा भून लेंगे। अदरक को भी बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि वो कड़वा टेस्ट आ जाता है अदरक का ज़्यादा भूनने से। हल्का सा फ्राई कर लिया है हमने। अब हम इसमें डालेंगे Kashmiri Lal Mirch वन टीस्पून। कलर के लिए बहुत अच्छा कलर आता है, तीखी बिल्कुल भी नहीं होती है। तो एक चम्मच भर के मैंने इसमें Kashmiri Lal Mirch डाल दी है और इसके साथ ही मैं डाल रही हूँ इसमें आधा चम्मच हल्दी। इन अब इस सब मसालों को हम थोड़ा सा भून लेंगे। हमें मिर्च बिल्कुल भी जलाना नहीं है, हल्का सा फ्राई करना है। और इसके साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी टमाटर पिसे हुए ताकि मिर्च मसाला हमारा जले नहीं। और इसको भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से।
और टमाटर मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डाल दूँगी नमक वन टीस्पून, या आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले सकते हैं, वो इसमें डाल देंगे। और साथ ही इसको मिक्स कर लेते हैं हम मसाले को। और अब हम इसको ढक देंगे, जब तक ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता तब तक हम इसको भूनेंगे। ये देखिए ऑयल अच्छे से सेपरेट हो गया। इसको दो मिनट खोल के अभी हम चला लेते हैं ताकि और अच्छे से मसाला भुन जाए हमारा। तो देखिए हमारा मसाला एकदम तैयार हो गया। अब मैंने इसमें डाला है धनिया वन टीस्पून, पिसा हुआ पाउडर है धनिया का, और साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। इसको मिला लेते हैं और इसके इसको भी हम अच्छे से मसाले के साथ भून लेते हैं। अब देखिए हमारा मसाला एकदम तैयार है, भून गया है अच्छे से। अब हम इसमें डाल देंगे बॉयल आलू। मेरे छोटे साइज़ के आलू लिए थे इसलिए मैं चार से पाँच ले रही हूँ। अगर आप बड़े साइज़ के लेते हैं तो चार बहुत हैं। और उसको मैश करके हमने उस बिल्कुल भी ग्रेट करके या अच्छे से फाइन इसको नहीं मैश करना है, हमें हाथ से मोटा मोटा तोड़ के ही इसको डाल देना है, क्योंकि सब्ज़ी में जो आलू मोटे और छोटे टुकड़े मिक्स होके आते हैं बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इसको पहले मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे ताकि आलू में भी मसाले का टेस्ट आ जाए अच्छे से। इसको भून लेते हैं हम। और अब हम इसमें डाल देंगे पानी। ये सब्ज़ी थोड़ी पतली होती है इसलिए मैंने इसमें दो कप पानी डाला है। आप देख लें, अगर आपको पतली गाढ़ी जैसी पसंद है उस हिसाब से आप इसमें पानी डालें। तो उसको मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा पकने के बाद ये और गाढ़ी होती है, इसलिए मैं इसमें थोड़ा पानी अभी और मिलाऊंगी, मुझे कुछ गाढ़ी लग रही है। और इसको दो मिनट के लिए हम ढक के पकाएंगे ताकि आलू में सारा मसाला जो एब्जॉर्ब हो जाए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ काला नमक वन टीस्पून। इसके साथ ही मैं इसमें डालूँगी अमचूर पाउडर वन टीस्पून। और अब मैं इसमें मिला दूँगी कसूरी मेथी वन टेबल स्पून। इसको हाथ से आप क्रश कर लें और उसके बाद इसमें डाल दें, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसमें कसूरी मेथी का। और इसको मिक्स कर लेते हैं हम। सब्ज़ी हमारी एकदम तैयार है। अब हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला वन टीस्पून और इसके साथ ही मैं इसमें डालूँगी हरा धनिया। अब सब्ज़ी गरम गरम पूरी के साथ सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। ये देखिए कितनी गाढ़ी चटपटी मसालेदार हमारी सब्ज़ी तैयार हुई है। इसकी इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, आ, मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। आप इसकी खुशबू जैसे ही आप सूंघेंगे ना, बस फ़ौरन दिल चाहेगा कि आप इसको खा लें। तो चलिए गरम गरम पूरियों के साथ मैं इसको सर्व करूँगी। उससे पहले हम लगा देते हैं इसमें तड़का। तड़का पैन मैंने गरम कर लिया, उसमें डाला है वन टीस्पून देसी घी। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। साथ ही मैं इसमें हींग और Kashmiri Lal Mirch डालते ही इसको मैंने सब्ज़ी में तड़का दे दिया। तो इसको बंद कर देते ताकि तड़के का अच्छा सा फ्लेवर इसमें आ जाए। एक मिनट के बाद हम इसको खोलेंगे, ये देखिए, और तड़का इसको मिक्स कर लेंगे। कितना अच्छा कलर आया है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ रहा है हींग का। और Kashmiri Lal Mirch हींग का जो तड़का दिया है उससे कलर भी अच्छा हो गया और खुशबू भी ज़बरदस्त आ रही है। तो चलिए अब ये बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए, हम इसे सर्व कर लेते हैं।
देखिए कितनी गाढ़ी मसालेदार सब्ज़ी हमारी तैयार हुई है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। आपके फ्रेंड्स आएँ, मेहमान आपके घर आते हैं, उनको बना के खिलाएँ, बच्चों को दें, टिफ़िन में ले जाएँ, सफ़र में ले जाएँ, आप बहुत ही टेस्टी लगती है। और अगर आपको गरम गरम फूली फूली पूरियों की रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट करके बताएँ, मैं वो भी आपको दूँगी। बहुत ही आसानी से पूरियाँ बन जाती हैं और काफ़ी देर तक ये क्रिस्पी रहती हैं, फूली रहती हैं। तो आप मुझे कमेंट करें और अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो एक लाइक करना ज़रूर बनता है। प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करके मुझे बताएँ कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी। और अगर अच्छी लगे तो फ्रेंड्स और फैमिली में इसको शेयर करें। और अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब किए बिना ना जाएँ। मैं अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आपसे फिर मिलूँगी। तब तक टेक केयर, बाय बाय।